Hello friends, welcome to the car guide. मेरा नाम है Rishabh और मेरा काम है आपके लिए लेकर आना लेटेस्ट कार्स की news, offers, test drives, accessories, comparisons और अमेजिंग वीडियोस। आज हम बात करने वाले हैं Honda Jazz BS6 के बारे में। कंपनी ने उसका टीजर दिखा दिया है। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इसी वीडियो में मिलेगी। जितनी भी इन्फॉर्मेशन होगी आपके साथ मैं शेयर कर दूंगा। Launch price, exterior, interior, design and features के बारे में भी। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। लेकिन वीडियो को कंटिन्यू करने से पहले I am very thankful to you, grateful to you कि आप लोगों की वजह से मैं वन लाख सब्सक्राइबर्स तक पहुंचने वाला हूं। जल्दी से ये नंबर आए तो और वन मिलियन भी जल्दी से आए, तो मैं चाहूँगा कि आप लोग इस चैनल को शेयर ज़रूर कर दें, जो नए लोग हैं उसे सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। शुरुआत करते हैं आज के इस टॉपिक के साथ। तो आपको बताना चाहूँगा कि लॉकडाउन चल रहा है अभी, ठीक है, तो जैसे ही लॉकडाउन ख़त्म होगा इस फेसलिफ्टेड जैज़ को लॉन्च कर दिया जाएगा। टेस्टिंग वगैरह करते हुए इसको हमने कई बार देखा है, आपके साथ शेयर भी किया है, लेकिन कंपनी की तरफ से पहला टीज़र सामने आ गया है। Petrol and diesel engine same होंगे इसके, लेकिन बी एस सिक्स फॉर्म में होंगे। साथ के साथ कुछ Design Features चेंज हुए हैं और प्राइसिंग का भी थोड़ा सा फ़र्क आएगा। तो pricing at the end of this video आपको बताना चाहूँगा कि क्या अपग्रेड हुए हैं। तो बेसिकली फ़ोटो में हम इजीली देख सकते हैं कि अब इसको एल ई डी हेडलैम्प्स और L E D D R Ls देखने को मिल जाते हैं इसमें, और क्रोम का सेटअप भी है। ग्रिल को भी काफ़ी चेंज कर दिया गया है और बम्पर तो आप इजीली देख पाएंगे कि काफ़ी डिफरेंट है। मैं पुरानी वाली जैज़ या फिर कहूँ तो करंट जैज़ और ये नई वाली जैज़ दोनों आपको दिखाना चाहूँगा साइड बाय साइड। आपको ये भी बता दूं कि अलॉय व्हील्स जो हैं वो सेम रहेंगे जैसे प्री फेस, प्री फेसलिफ्ट मॉडल में आते थे, अलॉय व्हील्स चेंज नहीं किए गए हैं। और एक और चीज़ चेंज क्या नहीं की, की गई है, द इंजन्स 1.2 लीटर का पेट्रोल एंड 1.5 लीटर का डीजल, जो कि 90 पी एस की power, 110 newton metre of torque और 100 पी एस की पावर और 200 newton metre of torque respectively generate करते हैं। लेकिन ये बी एस सिक्स होंगे, जहां पर आपको 5 स्पीड मैनुअल, सी वी टी और साथ में 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन पहले की तरह ही ऑफर करेगी कंपनी। तो आपको ये भी बताना चाहूँगा कि जो Features हैं, वैसे तो अभी वाली में आपको seven inch touch screen, Android Auto, Apple CarPlay, keyless entry, cruise control, इस तरह के सारे Features मिलते हैं। Air bags, E B A B S, E B D, air bags, rear reverse parking sensors आपको मिल जाते हैं। आ, साथ के साथ आपको ड्यूल फ्रंट एयर बैग्स मिलते हैं। तो फीचर लोडेड तो है गाड़ी। अब देखना ये है कि नई फेसलिफ्ट में क्या-क्या Features ऐड किए जाएंगे, लेकिन अपहोल्स्ट्री या, या जो क्वालिटी ऑफ इंटीरियर है उसे तो डेफिनेटली कंपनी इंक्रीज़ करेगी। तो अब इंक्रीज़ के साथ क्या होता है, Price बढ़ती है। तो Price की अगर मैं बात करूं तो अप्रॉक्सीमेटली आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं forty to sixty thousand rupees का Price अपग्रेड होगा from B S six. But बहुत सारी कंपनीज़ ने क्या किया है, जो गाड़ियाँ नहीं सेल होती ना ज़्यादा, उनका बी एस फोर से बी एस सिक्स अपग्रेड करने पे कॉस्ट नहीं इंक्रीज़ की है। तो हो सकता है ये भी एक चांसेस है कि जैज़ जैसे बहुत ज़्यादा नहीं सेल होती है तो उसको you know पैसे ना बढ़ाए जाएँ, उसकी जो Price है वो ना बढ़ाई जाए, ये भी पॉसिबल है। अभी जो बी एस फोर वाली आती है उसकी रेंज शुरू होती है सेवन पॉइंट फाइव लाख से जाती है नाइन पॉइंट फाइव लैक्स तक, एक्स शोरूम ऑफकोर्स। अब देखना ये होगा कि गाड़ी की Price इंक्रीज़ करती है कंपनी या नहीं। डायरेक्ट कंपटीशन होता है इसका Baleno, Glanza, आई ट्वेंटी नई आई अभी tata altroz उसके साथ और Volkswagen Polo के साथ भी।
अब देखते हैं कि क्या होता है। जैज़ वैसे इंटरनेशनल मार्केट में तो फोर्थ जनरेशन आ चुकी है, लेकिन हमारे पास फेसलिफ्ट वर्जन ही आएगा। तो ये था मेरा अपडेट, छोटा सा अपडेट एक नई गाड़ी के ऊपर, द Jazz facelift. आप बताएं आपको जैज़ Facelift कैसी लगी, कैसी लगी, क्या आप इसे परचेज़ करना चाहेंगे या नहीं? नीचे कमेंट ज़रूर कर दें, लाइक ज़रूर कर दें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Until then drive safe, take care, stay home, stay safe, bye bye.